Hey guys, welcome back again on channel. किसी भी देश में जाने के लिए सबसे ज़रूरी चीज़ है passport. इसके बिना दूसरे देश में कोई पहचान आपकी नहीं रह जाती है। आज इंडिया में तकरीबन 6.8 करोड़ passport है लोगों के पास, लेकिन इनमें से कुछ ही लोग होंगे जिन्हें पता होगा कि आखिर passport को क्रिएट करने का आइडिया किसका है या किसके दिमाग में ये आइडिया आया होगा और उस टाइम पे इसे बनाने की क्या आवश्यकता पड़ी होगी। तो चलिए जानते हैं passport से जुड़े कुछ दिलचस्प फैक्ट्स के बारे में और उनके creator के बारे में। मेरे साथ मैं हूं विशाल और आप देख रहे हैं homestead. ऐसा कहा जाता है कि हिब्रू साहित्य के अनुसार 450 वर्ष पहले passport की शुरुआत हुई थी, जब फारस के राजा नेहेमिया ने अपने एक अधिकारी को काम से किसी दूसरी देश भेजा था। उस वक्त पे हवाई जहाज तो थे नहीं, उस व्यक्ति को उस टाइम पे रोड के मार्ग से ही दूसरे देशों में ट्रैवल करना पड़ा था। उस वक्त पे हर देश की सीमा पर पहरेदार होते थे। ऐसे में फारस के राजा ने अपने अधिकारी को एक रसीद लिख के दी थी, जिसमें उन्होंने संदेश लिखा था कि उनका व्यक्ति काम से जुड़े किसी दूसरे देश की प्रवास कर रहा है, कृपया यात्रा करने में उनकी मदद की जाए। इसे ही passport की शुरुआत माना जाता है, क्योंकि इसके अलावा उस टाइम पे कोई passport का जिक्र नहीं था। आज के समय जिस मॉडर्न passport का इस्तेमाल पूरी दुनिया करती है, उस आधुनिक समय के passport की शुरुआत करने का क्रेडिट इंग्लैंड के राजा the Henry the fifth को दिया जाता है, जिन्होंने पहली बार इस आइडेंटिटी कार्ड की शुरुआत की थी, जिसे आज passport कहा जाता है। इसी तरह के passport शब्द का जिक्र 1414 के पार्लियामेंट्री एक्ट में मिलता है। passport को लाने का मकसद ये नहीं था कि लोगों को ट्रैवल करने के लिए एक आइडेंटिटी चाहिए, जबकि उसका मेन मकसद था सिक्योरिटी। इस कारण की वजह से नई passport सिस्टम बनाई गई। 19वीं सदी में जब रेलवे का इन्वेंट हुआ, तब यूरोप के लोगों में ट्रैवल करने की फ्रीक्वेंसी बढ़ गई। ऐसे में लोगों को पहचान करने के लिए कोई भी दस्तावेज नहीं थे उस टाइम पे। तब प्रथम विश्व युद्ध के दौरान 1914 और 18 के बीच में सुरक्षा के कई सवाल उठे। इसी को देखते हुए मॉडर्न passport की शुरुआत की गई। passport के कुछ अनसुने और दिलचस्प फैक्ट्स जानने से पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर दो और बेल आइकन को भी दबा दो, ताकि homestead के आने वाली हर एक वीडियो के अपडेट आपको मिले। passport का पहला फैक्ट ये है कि ब्रिटेन में साल 1915 में passport पर फैमिली फोटोग्राफ होती थी। तब तक जब तक सभी सदस्यों का चेहरा स्पष्ट दिखाई देता था, तब उस वक्त पे उनकी पोजीशन की कोई दिक्कत नहीं थी। आप किसी भी पोजीशन में फोटो खिंचवा सकते हैं, लेकिन आपका फोटो एकदम क्लियर आना चाहिए। और उस वक्त पे फैमिली के साथ फोटो आती थी। passport का दूसरा फैक्ट ये है कि passport की फोटो में आप मुस्कुरा नहीं सकते। जैसे जैसे चेहरे की आइडेंटिटी टेक्नोलॉजी में सुधार हुआ, passport अधिकारियों को वर्ष 2014 में लोगों की उनकी तस्वीरों में मुस्कुराने से प्रतिबंधित करना पड़ा। मतलब आपको एकदम सीरियस वाला पोज दे के बैठना पड़ेगा, ताकि फ्रिंज और सिर ढकने वाले व्यक्तियों के बीच में डिफरेंट किया जा सके। passport का तीसरा फैक्ट ये है कि दुनिया में सबसे ज़्यादा passport का कवर लाल रंग का होता है। बहुत ही कम देश होंगे जिसका passport का कवर ब्लू, ब्लैक या ग्रीन कवर होता है। passport का चौथा फैक्ट ये है कि फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के बाद ही passport में फोटो लगाना शुरू हुआ। उसके पहले किसी भी passport में किसी उस व्यक्ति का फोटो नहीं होता था जिस व्यक्ति का passport है। passport का पांचवा और आखिरी फैक्ट ये है कि 2022 में सबसे शक्तिशाली passport के लिस्ट में जापान और सिंगापुर ने टॉप किया है। ये दोनों देशों के नागरिक 192 कंट्री में बिना वीजा के फ्री में ट्रैवल कर सकते हैं, यानी कि passport और टिकट लो और निकल पड़ो जहाँ जाना है। इसी रैंकिंग में भारत की रैंकिंग में भी काफ़ी सुधार हुआ है और भारत की रैंकिंग है 83 और इसी के तहत भारत के नागरिक 60 देशों में बिना वीजा के ट्रैवल कर सकते हैं। तो बस passport के इस वीडियो में इतना ही। मुझे उम्मीद है कि यहाँ पे आपको कुछ जानने को मिला होगा। अगर वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना और बेल आइकन को जरूर दबा देना ताकि homestead के आने वाले हर एक वीडियो के अपडेट आपको सबसे पहले मिले। मिलता हूँ अगले हफ्ते एक नए Invention के वीडियो में। तब तक के लिए आप सेफ रहिए, हैप्पी रहिए, अपने आजू बाजू सफाई रखिए, नियमों का पालन करें और ईमानदार बने।